घर से नकारात्मक उर्जा दूर करने के सरल उपाए नमबर एक आपके घर के खिड़की और दर्वाजे बाहरी उर्जा प्रिवेश्ट करने के माथ्यम होते हैं सबसे जरूरी है इन स्थानों की सफाई करना इसके लिए आप थोड़े से पानी में एक निवू नुचे उड़कर उसमें एक चमस सफेद विनेगर डालने और इस पानी से अपने घर के खिड़की दर्वाजों की सफाई करें यकीन मानिए नेगेटिव एनरजी घर को छू भी नहीं पाएगी नमबर दो, घर के किचन में गंद की रहने से घर के सदस्यों के स्वास्त के साथ सर्थ आर्थिक तरक की भी प्रवावित होती है इसलिए किचन को हमेशा साफ सुत्रा रखें नमबर तीन, अपने घर के टॉलेट या बाथरूम का दरवाजा हमेशा बंद करके रखें और उन्हें साफ रखें योगि यहां से भी नकारात्मक उर्जा घर में आती है नमबर चार, कमरों की नेगेटिव एनरजी दूर करने के लिए आप सुगनली धूप बत्ती या अगरबत्ती चला दें ऐसा करने से आपको नींद भी अच्छी आएगी नमबर पांच, अच्छी उर्जा को जाकरित करने के लिए घर में पड़े सभी निस्क्रिय स्रोतों को जाकरित करें इसके लिए घर में सुभह साम घंटी जरूर बजाएं नमबर च्छे, मौमबत्ती का उपाए पुराने समय में घर की नेगेटिव एनरजी को दूर करने के लिए मौमबत्ती जलाई जाती थी आप भी योग या ध्यान करते समय एक मौमबत्ती जला लें तो इससे मन को बहुत शान्ती मिलती है अक्सर देखने में आता है कि लोग अपने घर के अंदर की सफाई कर लेते हैं और मुख्य द्वार के स्थान की अंदेखी कर देते हैं जबकि सारी सकारात्मक उजा यहीं से प्रवेस करती है इसलिए घर के मुख्य द्वार को हमेशा साफ रखे सुभे सबसे पहले मुख्य द्वार पर पानी डालने से लक्षमी प्रसंद होती है और सुक शान्ती बनी रहती है धन्यवाद